बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 12 लेक्चर नंबर 28 और हमारा आज का टॉपिक है डाइजेशन इन ओरल कैविटी। यानी आज के आ, हम जो लेक्चर है उसमें ये पढ़ेंगे कि ओरल कैविटी के अंदर डाइजेशन जो है वो किस तरीके से होती है और फूड के कौन से कंपोनेंट की डाइजेशन ओरल कैविटी के अंदर होती है। तो ओरल कैविटी जो है इसके आ, बहुत सारे फ़ंक्शंस होते हैं जिसमें से जो मोस्ट इम्पोर्टेंट वन फ़ंक्शंस हैं जो डाइजेशन में इन्वॉल्व हैं वो है सिलेक्शन ऑफ फूड यानी फूड को सिलेक्ट करना। ग्राइंडिंग और मस्टिकेशन उस फूड को छोटे छोटे पीसीस में ग्राइंड करना या ब्रेक करना। और फिर लुब्रिकेशन उसको लुब्रिकेट करना मतलब उसको मॉइस्ट करना। एंड डाइजेशन फिर उस फूड को जो सिलेक्ट हो गया, जो ग्राइंडेड है, जो लुब्रिकेटेड है, उस फूड की डाइजेशन करना। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट फंक्शंस हैं फूड के। तो ओरल कैविटी के सबसे पहला जो फंक्शन है ओरल कैविटी का वो है selection of food. Oral cavity जो है इसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। ओरल कैविटी में आ जाता है पैलेट जिसको हम तालू भी बोलते हैं। इसमें आ जाती है टंग यानी कि ज़ुबान। इसमें आ जाते हैं टीथ एंड चीक्स। तो ये कुछ पार्ट्स हैं ओरल कैविटी के। तो ये जो पार्ट्स हैं ये मिल के ओरल कैविटी को उसका फंक्शन परफॉर्म करने में हेल्प करते हैं, यानी कि सिलेक्शन ऑफ फूड। ठीक है, तो ओरल कैविटी में फूड को टेस्ट किया जाता है, स्मेल किया जाता है और फेल्ट किया जाता है, मतलब महसूस किया जाता है कि ये जो फूड है ये किस तरह का है। अगर तो उस फूड की आ, हमें पता है कि जो टंग है उससे हम टेस्ट करेंगे, हम नोज़ की जो सेंस है यानी स्मेल की सेंस को यूज़ करते हुए हम उस फूड को स्मेल करेंगे। टीथ के ज़रिए हम ये फ़ील करेंगे कि आया उस फूड में कोई हार्ड किस्म का मटेरियल तो प्रेजेंट नहीं है। ठीक है, तो इन सारी सेंसेस को यूज़ करते हुए ओरल कैविटी में फ़ूड की सिलेक्शन की जाएगी। तो अगर उस फूड की स्मेल या फिर टेस्ट अनप्लेजेंट होगा, ना खुशगवार होगा, या उसमें कोई हार्ड मटेरियल या ऑब्जेक्ट होगा जैसे कि बोन वगैरह, जिस तरह हम चिकन खाते हैं तो उसमें कोई बोन का पार्टिकल जो है वो रह जाता है या फिर डर्ट वगैरह प्रेजेंट हो, तो इस फूड को क्या हम फिर भी उस फूड को खाएंगे? हम क्या करेंगे, उस फूड को रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, उसको फर्दर उसको स्वेलो नहीं करेंगे। ठीक है, तो ओरल कैविटी जो है इसका जो फंक्शन हमने कहा सिलेक्शन ऑफ फूड, तो इसमें इसको कौन कौन हेल्प कर रहा है? उसको सेंस ऑफ स्मेल भी हेल्प कर रही है, सेंस ऑफ टेस्ट भी और सेंस ऑफ साइट भी, यानी कि हमारी जो नज़र है उसके ज़रिए पहले हम उस फूड को देखते हैं कि क्या ये फूड जो है बिल्कुल ठीक है, खाने के काबिल है। तो ये सारी सेंसेस जो हैं ये भी ओरल कैविटी को उसका फंक्शन परफॉर्म करने में हेल्प आउट कर रही होती हैं। टंग जो है वो सेंसरी और मस्कुलर ऑर्गन है, ये क्या करता है, ये सिलेक्शन ऑफ फूड में सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि हमें पता है कि जो हमारी टंग है यानी ज़ुबान है उसमें टेस्ट बड्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से हम खाने को टेस्ट करते हैं कि मतलब ये आ, खाने का जायका कैसा है, नमकीन है, मीठा है, खट्टा है, या फिर नाखुशगवार उसका टेस्ट है जो खाने के काबिल नहीं होता। मतलब अगर हम कभी बासी खाना खा लेते हैं तो आ, हमारी ज़ुबान जो है उसके टेस्ट बड्स के थ्रू हमें पता चल जाता है कि ये जो खाना है वो खाने के काबिल नहीं है, ठीक है। तो सिलेक्शन ऑफ फूड हो गई जिसमें हमने कहा टंग इन्वॉल्व थी, साइट इन्वॉल्व थी, स्मेल इन्वॉल्व थी। तो ये सारी जो सेंसेस हैं उन सबको मिला के जो फूड है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। फिर जो सेकंड फंक्शन आ जाता है ओरल कैविटी का वो है ग्राइंडिंग और मैस्टिकेशन। ग्राइंडिंग और मैस्टिकेशन का मतलब होता है फूड को ग्राइंड करना, उसको छोटे छोटे पार्टिकल्स में आ, ब्रेक करना, ठीक है। और हमें पता है कि हमारे जो टीथ हैं वो इस फंक्शन के लिए इन्वॉल्व होते हैं। तो जब फूड सेलेक्ट हो जाता है तो हम क्या करते हैं, अपने मोलर टीथ, मोलर टीथ जो हैं ये हमारे, इनको हम दाढ़ें भी बोलते हैं। तो ये वाले जो दांत होते हैं उनको हम मोलर टीथ बोलते हैं। तो ये जो मोलर टीथ हैं इनके ज़रिए हम क्या करते हैं, फूड को ग्राइंड करते हैं, उनको छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड करते हैं। तो इसका मकसद क्या है, फूड को छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड क्यों किया जाता है? वो इसलिए कि हमें पता है कि फूड जो है वो ओरल कैविटी के बाद उसने इसोफेगस में ट्रांसफ़र होना है, ठीक है, जो हमारा डाइजेस्टिव कैनाल है वहाँ पे ट्रांसफ़र होना है। तो अगर हम फूड को छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड नहीं करते तो वो जो फूड है वो इसोफेगस से पास ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसोफेगस से फूड को पास कराने के लिए ज़रूरी है कि फूड को हम छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड करें। इसके अलावा कहता है कि हम फूड को जितने छोटे पीसेस में डिवाइड करेंगे उनका सरफेस एरिया उतना ही बढ़ जाएगा, फूड का सरफेस एरिया उतना ही ज़्यादा हो जाएगा और उतने ही एंजाइम्स जो हैं वो उस फूड के ऊपर एक्ट कर सकेंगे और उसको डाइजेस्ट कर सकेंगे, ठीक है। तो फूड को छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड करने का मकसद पहली बात तो ये कि वो इसोफेगस से आसानी से पास कर सके और दूसरा उसको उसका सरफेस एरिया इंक्रीज़ करे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एंजाइम्स उस पर अटैक कर सकें। जो थर्ड फंक्शन है वो है लुब्रिकेशन एंड डाइजेशन। लुब्रिकेशन में हमने कहा था कि हम फूड को मॉइस्ट करते हैं, उसको गीला करते हैं। तो ओरल कैविटी जो है वो सलाइवा प्रोड्यूस करती है, जिसके ज़रिए जो फूड हम खाना खाते हैं उसको मॉइस्ट किया जाता है, उसको गीला किया जाता है। उसको मॉइस्ट करने का मकसद बेसिकली ये होता है कि वो सॉफ्ट हो जाए, फूड जो है वो मॉइस्ट होने के बाद सॉफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से वो आसानी से हमारी डाइजेस्टिव कैनाल में से गुजर सकता है। तो लुब्रिकेशन का जो फंक्शन है वो भी किसका आ जाता है, ओरल कैविटी का और ओरल कैविटी सलाइवा प्रोड्यूस करती है। अब सलाइवा जो है ये किधर प्रोड्यूस होता है? ओरल कैविटी के अंदर कुछ ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं जो सलाइवा प्रोड्यूस करते हैं। तो कहता है three pairs of salivary glands होते हैं ओरल कैविटी के अंदर, जिसमें से एक है सबलिंगुअल ग्लैंड्स। ये प्रेजेंट होते हैं टंग के नीचे, ज़ुबान के नीचे। तो ज़ुबान के नीचे कौन से ग्लैंड्स प्रेजेंट है? सब लिंगुअल ग्लैंड्स। फिर आ जाते हैं सब मैक्सिलरी ग्लैंड्स और ये प्रेजेंट होते हैं हमारे जॉज के पीछे, हमारे जबड़ों के पीछे भी एक ग्लैंड्स का पेयर प्रेजेंट होता है जिसको हम कहते हैं सब मैक्सिलरी ग्लैंड्स और पैरोटिड ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं इन फ्रंट ऑफ ईयर्स, हमारे जो कान हैं उनके साथ ही उनके सामने भी एक ग्लैंड्स का पेयर प्रेजेंट होता है, उसको हम बोलते हैं पैरोटिड ग्लैंड्स। तो ये तीन ग्लैंड्स के पेयर्स हैं, मतलब पेयर्स हैं तो मतलब कितने टोटल होंगे? सिक्स टोटल ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। ये सलाइवरी ग्लैंड्स हैं और इनका फंक्शन होता है सलाइवा को प्रोड्यूस करना। अब ये जो सलाइवा है, ये सलाइवा आखिर है क्या? ये खाली वाटर नहीं होता, इसमें और भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं। तो सलाइवा जो है इसमें प्रेजेंट होता है वाटर एंड म्यूकस। फिर इसमें प्रेजेंट होता है sodium bicarbonate and some other salts. Third जो इसमें चीज़ है वो है कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम्स जो कि हैं अमाइलेज एंड पटायलिन। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें जो हैं वो प्रेजेंट है। हमने कहा इसमें वाटर है, इसमें सॉल्ट्स हैं और इसमें एंजाइम्स हैं। तो ये तीनों चीज़ें मिलके बनाती हैं सलाइवा। अब ये जो सलाइवा है ये क्या करता है, वाटर और जो म्यूकस है सलाइवा के अंदर वो क्या बना देते हैं, एक स्लाइमी सा लिक्विड बना देते हैं, स्लाइम की तरह का लिक्विड बनाएंगे। वो क्या करेंगे कि जो भी हम खाना खाएंगे ओरल कैविटी में जो भी फूड हम ले जाएंगे उसको करेंगे लुब्रिकेट और उसको मॉइस्ट करेंगे, यानी उसको गीला करेंगे, जिसकी वजह से वो जो है वो एक सॉफ्ट से मटेरियल में कन्वर्ट हो जाता है फूड, जिसकी वजह से फूड को आ, निगलना जो है वो आसान हो जाता है। So that it can be chewed efficiently and passed through the esophagus smoothly. ठीक है, ताकि हम उसको आसानी से निगल सकें और वो इसोफेगस से स्मूथली पास कर जाए फूड। ठीक है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट का फंक्शन क्या है? वाटर और म्यूकस ने तो फूड को क्या कर दिया, लुब्रिकेट कर दिया, उसको मॉइस्ट कर दिया। अब सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि जो सॉल्ट्स प्रेजेंट हैं वो क्या करते हैं, वो कहता है कि ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट और अदर सॉल्ट्स प्रेजेंट है ना, ये होते हैं स्लाइटली एंटीसेप्टिक, यानी ये एंटीसेप्टिक हमें पता है ऐसी चीज़ होती है जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल करती है। तो अगर खाने में कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट है तो वो इन सॉल्ट्स के थ्रू क्या हो जाएंगे, किल, यानी ओरल कैविटी में ही उनकी डेथ हो जाएगी, ठीक है, इन सॉल्ट्स की वजह से। लेकिन जो मेन फंक्शन है ना इन सॉल्ट्स का और सोडियम बाइकार्बोनेट का, वो है फूड की पीएच को मेंटेन करना, स्टेबलाइज करना, ठीक है। तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन है सोडियम बाइकार्बोनेट और अदर सॉल्ट्स का, वो है फूड की पीएच को मेंटेन करना। और इसके साथ साथ ये स्लाइटली, स्लाइटली का मतलब होता है थोड़ा सा, तो ये थोड़े से एंटीसेप्टिक भी होते हैं जिसकी वजह से ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल करते हैं। तो जो फ्रेश सलाइवा होता है उसकी पीएच कहता है ऑलमोस्ट होती है एट, लेकिन ये क्विकली कार्बन डाइऑक्साइड को लूज़ करेगा और इसकी पीएच हो जाएगी सिक्स। यानी जो फ्रेश सलाइवा होता है ना, मतलब जो फ्रेश सलाइवा प्रोड्यूस होता है हमारी ओरल कैविटी के अंदर, तब उसकी पीएच कितनी होती है एट। लेकिन फिर जैसे ही सलाइवा प्रोड्यूस हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता उस सलाइवा की क्या हो जाएगी, पीएच कम होना शुरू हो जाएगी, उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होना शुरू हो जाएगी और उसकी पीएच कम होते होते कितनी रह जाएगी, सिक्स, ठीक है। जिस तरह हम थूकते हैं किसी जगह पे, ठीक है, तो आहिस्ता आहिस्ता वो जो सलाइवा जो हमारे मुंह के अंदर फ्रेशली प्रोड्यूस होता है हमारी ओरल कैविटी के अंदर, उसकी पीएच होगी एट, लेकिन जो जिसको हमने बाहर थूक दिया तो उसकी अगर हम पीएच चेक करेंगे ना तो वो सिक्स होगी, क्योंकि उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ हो चुका होगा, ठीक है। इसके अलावा हमने जो एंजाइम्स पढ़े थे जो सलाइवा के अंदर प्रेजेंट होते हैं, अमाइलेज वगैरह या पटायलिन, वो क्या कर देते हैं, वो क्या करते हैं कि फूड के अंदर जितने भी स्टार्च वगैरह प्रेजेंट होते हैं ना, उसको स्टार्च और ग्लाइकोजन वगैरह जो हमारे फूड के अंदर प्रेजेंट होंगे उसको कन्वर्ट कर देंगे माल्टोज में, यानी स्टार्च और ग्लाइकोजन की ब्रेक डाउन करके उसको माल्टोज में कन्वर्ट कर देंगे। मतलब ये है कि जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं, मतलब स्टार्च और ग्लाइकोजन क्या हैं, ये कार्बोहाइड्रेट्स हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स की ब्रेक डाउन हो गई है ओरल कैविटी के अंदर। और जैसा कि हम लोग पढ़ते थे कि फूड के तीन कंपोनेंट्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स या लिपिड्स। तो कार्बोहाइड्रेट्स की डाइजेशन हमने कहा था कि ओरल कैविटी के अंदर ही हो जाती है, और प्रोटीन्स की डाइजेशन होती है स्टमक के अंदर, और जो फैट्स होते हैं उनकी डाइजेशन होती है स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो हमने देखा कि कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि स्टार्च और ग्लाइकोजन जो है उसकी ब्रेक डाउन हो गई है ओरल कैविटी के अंदर ही, और वो माल्टोज में कन्वर्ट हो गया है, मतलब स्मॉल, अपने स्मॉल जो पार्टिकल्स हैं उसमें डिवाइड हो गया। माल्टोज मिलके ही स्टार्च और ग्लाइकोजन बनाते हैं, ठीक है। तो स्टार्च और ग्लाइकोजन की हो गई यहाँ पे ब्रेक डाउन। अब फूड जो है उसकी सिलेक्शन हो चुकी है, फूड की ग्राइंडिंग हो चुकी है, फूड लुब्रिकेट हो चुका है। अब फाइनली बारी आती है उस फूड को स्वेलो करने की। अब वो जो फूड है वो ओरल कैविटी से ट्रांसफ़र हो जाएगा ईसोफेगस में, ठीक है। तो कहता है कि जो मैस्टिकेशन के रिज़ल्ट में फूड जो है वो सॉफ्ट हो गया और पार्शली डाइजेस्ट भी हो गया, यानी उसके जो कार्बोहाइड्रेट्स थे स्टार्च और ग्लाइकोजन वो भी डाइजेस्ट हो गए हैं, फूड जो है वो लुब्रिकेट हो गया है और एक स्लाइमी से मटेरियल में कन्वर्ट हो गया है फूड। फूड को ग्राइंड करने के बाद, उसको लुब्रिकेट करने के बाद, वो कहता है वो एक ओवल लंप की फॉर्म में, यानी एक ओवल लंप का मतलब होता है एक बॉल की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है फूड, जिसको हम बोलते हैं बोलस। जो हमने कहा ओरल कैविटी के अंदर फूड जो है ग्राइंडिंग के बाद, मैस्टिकेशन के बाद, लुब्रिकेशन के बाद वो एक ओरल लंप में या ओरल सी ओवल सी बॉल में कन्वर्ट हो गया। उस बॉल को हम क्या बोलते हैं? बोलस, ठीक है। अब ये जो बोलस है ये ट्रांसफ़र हो जाएगा ओरल कैविटी से ईसोफेगस में, ठीक है। तो जो हम कहते हैं कि ये जो फूड है वो ओरल कैविटी से जो डाइजेस्टिव कैनाल है उसमें कैसे जाएगी? With the action of tongue, यानी टंग की मूवमेंट की वजह से जो फूड है, टंग क्या करती है? अपवर्ड मूव करके फूड को धकेल देती है पीछे की तरफ, ओरल कैविटी की बैक साइड की तरफ उसको धकेल देती है। तो टंग के एक्शन की वजह से और जो फेरेंक्स के मसल्स होते हैं उनकी कंट्रैक्शन की वजह से जो फूड है वो ट्रांसफ़र हो जाता है ओरल कैविटी से ईसोफेगस के अंदर। और इस दौरान जो मसल्स होते हैं फेरेंक्स के, वो ये इंश्योर करते हैं, वो ये उसकी यकीन दहानी करते हैं कि जो फूड है वो डाइजेस्टिव कैनाल में ही जाए, वो जो रेस्पिरेटरी कैनाल है उसके अंदर ना चला जाए। हमें पता है कि हमारा जो डाइजेस्टिव कैनाल है और जो रेस्पिरेटरी कैनाल है वो साथ साथ ही होते हैं। और कभी कभी क्या होता है, जब हम एहतियात से खाना नहीं खा रहे होते, खाना खाते खाते हम बोलते हैं, तो कभी कभार क्या होता है कि जो खाना होता है वो हमारे रेस्पिरेटरी कैनाल में, ट्रैकिया में चला जाता है, ठीक है। तो इसलिए जब हम नॉर्मली खाना खा रहे होते हैं तो जो हमारा फेरेंक्स है उसके मसल जो हैं वो फूड को डाइजेस्टिव कैनाल से रेस्पिरेटरी कैनाल में नहीं आने देते। वो इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि फूड जो है वो डाइजेस्टिव कैनाल में ही एंटर हो, ठीक है। तो जब कहता है स्वेलविंग होती है, जब हम फूड को निगलते हैं तो उस दौरान क्या क्या इवेंट्स हो रहे होते हैं। सबसे पहले तो जो टंग है वो अपवर्ड और बैकवर्ड मूव करती है। अपवर्ड और बैकवर्ड मूव करने की वजह से जो फूड है वो ट्रांसफ़र हो जाता है ओरल कैविटी की बैक साइड की तरफ, ठीक है। वो जो बोलस बना था, ओवल सा एक लंप बना था, वो ट्रांसफ़र हो जाता है ओरल कैविटी की बैकवर्ड, जो बैक साइड होती है वहाँ पे। इसकी वजह से क्या होता है कि जो सॉफ्ट पैलेट होता है, हमें पता है कि अगर हमने कभी आ, हमारे यहाँ पे जो ओरल कैविटी की बैक साइड है वहाँ पे एक सॉफ्ट पैलेट प्रेजेंट होता है। वो जो सॉफ्ट पैलेट है, जब जैसे ही टंग जो है वो अपवर्ड और बैकवर्ड मूव करेगी, फूड यानी कि जो बोलस है वो ट्रांसफ़र होगा ओरल कैविटी से ओरल कैविटी की बैक साइड की तरफ, तो जो सॉफ्ट पैलेट है वो अपवर्ड मूव करेगा, ठीक है। तो सॉफ्ट पैलेट अपवर्ड मूव करेगा तो उसकी वजह से जो नेज़ल ओपनिंग है, जो हमारी नाक की ओपनिंग होती है, वो बंद हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से फूड जो है वो हमारी नेज़ल कैविटी में एंटर नहीं हो पाता उस सॉफ्ट पैलेट के अपवर्ड मूव करने की वजह से। और उसी टाइम पे कहता है कि जो एपिग्लॉटिस है, जो हमारी रेस्पिरेटरी कैनाल होती है ना, जो विंड पाइप होता है, उसको हम बोलते हैं ट्रैकिया। तो ट्रैकिया के जो ओपनिंग होती है, वहाँ ओपनिंग को हम बोलते हैं ग्लॉटिस, और उस ग्लॉटिस के इर्द गिर्द एक कार्टिलेज प्रेजेंट होता है। उस जो ओपनिंग है ग्लॉटिस, उसके ऊपर एक लिड होता है, उसका ढक्कन होता है जो उस ओपनिंग को बंद करता है जब हम स्वेलो कर रहे होते हैं, जब हम फूड खा रहे होते हैं ना, स्वेलो कर रहे होते हैं, उसको निगल रहे होते हैं, तो वो जो रेस्पिरेटरी कैनाल है उसकी ओपनिंग को हमने कहा कि उसको हम बोलते हैं ग्लॉटिस, और उसके ऊपर एक लिड प्रेजेंट होता है, वो लिड जो है, वो ढक्कन जो है वो उस ओपनिंग को कवर कर देता है जब फूड पास कर रहा होता है डाइजेस्टिव कैनाल की तरफ। उसको बंद करने का मकसद क्या होता है, ताकि फूड उस रेस्पिरेटरी कैनाल के अंदर या विंड पाइप के अंदर एंटर ना हो। तो स्वेलविंग के दौरान हमने कहा पहली बात तो ये कि टंग अपवर्ड और बैकवर्ड मूव करती है, सॉफ्ट पैलेट जो है वो अपवर्ड मूव करता है और नेज़ल कैविटी को बंद करता है, और एपिग्लॉटिस जो है वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ जाता है और जो विंड पाइप की ओपनिंग है जिसको हम ग्लॉटिस बोलते हैं उसको क्लोज़ कर देता है ताकि फूड जो है वो एंटर ना हो उस ओपनिंग के अंदर। उसके बाद क्या होता है, जो लेरिंग्स है वो जो विंड पाइप की ओपनिंग थी ना, उसके इर्द गिर्द एक कार्टिलेज सा प्रेजेंट होता है जिसको हम लेरिंग्स बोलते हैं। जो एपी जो ग्लॉटिस है, जो ओपनिंग थी विंड पाइप की, उसके इर्द गिर्द एक कार्टिलेज प्रेजेंट होता है जिसको हम लेरिंग्स बोलते हैं। तो वो लेरिंग्स जो है वो भी अपवर्ड मूव करता है, जिसकी वजह से जो ग्लॉटिस है, वो जो ओपनिंग थी वो बिल्कुल क्लोज हो जाती है। फिर क्या होता है, फूड जो है वो ग्लॉटिस में एंटर नहीं होता क्योंकि अब जो एपीग्लॉटिस है वो ग्लॉटिस के ऊपर आ चुका है। एपीग्लॉटिस मतलब जो लिड था, जो ढक्कन था, उसने ग्लॉटिस को कर दिया है क्लोज। तो अब फूड जो है वो डाइवर्ट हो जाएगा, मतलब वहाँ से जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा या शिफ्ट हो जाएगा डाइजेस्टिव कनाल के अंदर और इसोफेगस में एंटर हो जाएगा। कहता है जो स्वेलविंग है वो शुरू में तो वॉलेंट्री होती है, मतलब वॉलेंट्री एक्शंस ऐसे एक्शंस होते हैं जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, हमें पता है कि हम स्वेलो अपनी मर्ज़ी से करते हैं। जो शुरू में स्वेलविंग होती है कहता है वो वॉलेंट्री होती है, लेकिन जैसे ही जो बोलस था, वो जो फूड था वो एंटर हो गया इसोफेगस के अंदर, तो फिर वो जो स्वेलविंग है वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहती, वो ऑटोमेटिक हो जाती है, ठीक है। और फिर जो फूड है वो इसोफेगस से पेरिस्टालिसिस के थ्रू जो है वो ट्रांसफ़र हो जाता है स्टमक में। पेरिस्टालिसिस जो है ये एक मूवमेंट है इसोफेगस की, जिसके बारे में हम पढ़ते हैं डिटेल में, और इस मूवमेंट की वजह से, उस इसोफेगस की मूवमेंट की वजह से जो फूड है वो ट्रांसफ़र होता है इसोफेगस से मूव करता जाता है और आहिस्ता आहिस्ता पहुंच जाता है स्टमक के अंदर। ठीक है, जिस तरह इस डायग्राम में हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें जो ग्रीन कलर का है वो बोलस दिखाई दे रहा है, फूड पार्टिकल। अब इस बोलस ने जो है वो उस ओरल कैविटी से होते होते उसने जाना है ईसो इसोफेगस में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको एक और ओपनिंग दिखाई दे रही होगी जो है ट्रैकिया यानी कि विंड पाइप। अब फूड जब यहाँ से ट्रांसफ़र होगा तो चांसेस होते हैं कि वो इसोफेगस में दाखिल होने की बजाय वो उस विंड पाइप में यानी कि ट्रैकिया में दाखिल हो जाए। इसी को हमने रोकना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कहा ये जो विंड पाइप था यानी ट्रैकिया था उसकी ओपनिंग जो है यहाँ पे उसको हम बोलते हैं ग्लोटिस, और यहाँ पे उसका एक लिड है जिसको हम बोलते हैं एपिग्लोटिस, ठीक है। अब क्या होगा, दूसरी डायग्राम में हम देखते हैं कि अब फूड जो है ना वो ओरल कैविटी से होता होता पहुंच चुका है यहाँ पे फेरेंक्स में, फेरेंक्स से उसने चले जाना है इसोफेगस में, ठीक है। तो इस दौरान क्या होगा, यहाँ पे जो एपिग्लोटिस था और यहाँ पे आप देखिए एपिग्लोटिस बिल्कुल क्लोज हो चुका है। एपिग्लोटिस ने ये जो ओपनिंग है विंड पाइप की उसको बिल्कुल क्लोज कर दिया हुआ है, जिसकी वजह से फूड जो है वो स्मूथली ओरल कैविटी से इसोफेगस में ट्रांसफ़र हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं पेरिस्टालिसिस को। पेरिस्टालिसिस कहता है कि मूवमेंट है, characteristic movement of the digestive tract by which food is moved along the cavity of the canal. ये क्या है, डाइजेस्टिव ट्रैक की एक मूवमेंट है जिसकी वजह से फूड जो है वो इस कैनाल के अंदर, डाइजेस्टिव कैनाल के अंदर मूव करता है। तो इसमें होता क्या है, जो इसोफेगस में हमें पता है सर्कुलर मसल्स भी प्रेजेंट हैं और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स, दो तरह के मसल्स होते हैं इसोफेगस में, सर्कुलर एंड लॉन्गिट्यूडनल। तो फूड जो है जब इसोफेगस में आता है तो इसोफेगस जो है उसके सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल जो हैं वो क्या करते हैं, कंट्रैक्ट करते हैं। कंट्रैक्ट करने की वजह से फूड जो है वो आगे की तरफ मूव करता है डाइजेस्टिव कनाल के अंदर। तो पेरिस्टालिसिस में क्या होता है, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स पहले कंट्रैक्ट करते हैं फिर वो रिलैक्स करते हैं। तो इसी तरह से ये वेव चलती रहती है कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की, जिसकी वजह से फूड जो है वो इसोफेगस में मूव करता जाता है। इस मूवमेंट को हम बोलते हैं पेरिस्टालिसिस। पेरिस्टालिसिस कहता है स्टार्ट होता है behind the mass of food, यानी कि जहाँ पे वो जो बोलस है, जो मैस ऑफ फूड है वो होगा, उसके पीछे से जो इसोफेगस है उसके पीछे वाले हिस्से से इसोफेगस जो है वो पेरिस्टाल पेरिस्टालिसिस शो करना शुरू कर देगी, ठीक है। और आहिस्ता आहिस्ता जो फूड है वो इसोफेगस से होता हुआ पहुंच जाएगा स्टमक में। कभी कभार कहता है क्या होता है, हमें पता है कि जब हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं तो हमें वॉमिटिंग हो जाती है। इसका मतलब क्या है कि फूड जो है वो इसोफेगस से होता हुआ फिर से मूव कर गया है, इसोफेगस से फिर से ओरल कैविटी में आ जाता है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि वो जो मूवमेंट्स थी वो रिवर्स हो गई हैं, वो उल्टी हो गई हैं, उनकी डायरेक्शन जो है वो चेंज हो गई है। वो जो मूवमेंट जिन्होंने फूड को इसोफेगस से स्टमक में ले जाना था, अब उनके रिवर्स होने की वजह से फूड जो है वो इसोफेगस से दोबारा ओरल कैविटी में वापस आ जाता है, ठीक है। तो कहता है कभी कभार क्या होता है कि ये जो मूवमेंट्स होती हैं ये रिवर्स हो जाती हैं। रीज़न तो उसकी कई हो सकती हैं कि हम जो है वो फूड ओवर ईटिंग कर लें या फिर आ, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक से वर्क नहीं कर रहा, तो जिसकी वजह से फिर वॉमिटिंग हो जाती है, ठीक है। इसके अलावा जब हम खाना नहीं खाते काफ़ी देर तक, जिस तरह जब हम फास्टिंग करते हैं मतलब रोज़ा रखते हैं, तो हमें जब आ, हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज़ का लेवल है वो क्या हो जाता है, बहुत ही लो हो जाता है। तो फिर क्या होता है, जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक है ना वो उस वो मूव करना शुरू कर देता है, उसमें कंट्रैक्शंस हो रही होती हैं जिसको हम मूव भी महसूस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो वो जो कंट्रैक्शंस होती हैं ना वो पेरिस्टाल्टिक कंट्रैक्शंस ही होती हैं और इनको हम हंगर पैंग्स भी बोलते हैं कि जब हमें भूख लगी होती है, हमारी बॉडी में ग्लूकोज़ का लेवल कम होता है, तो हमारा जो डाइजेस्टिव कैनाल है वो क्या करता है, कंट्रैक्ट करता है, जिसको हम बोलते हैं हंगर पैंग्स, ठीक है। तो ये बहुत ही अनकंफर्टेबल सी सिचुएशन होती है। तो इसका मकसद क्या होता है कि अब बॉडी में ग्लूकोज़ का लेवल कम हो गया है, तो अब जो है फूड उसको इंजेस्ट करने की ज़रूरत है। जिस तरह इस डायग्राम में हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट देख सकते हैं। शुरू में जो फूड था वो देखिए यहाँ पे था, इसोफेगस के स्टार्ट में था, इनिशियल पोर्शन में था। तो फिर क्या हुआ, फूड के जो पीछे वाला हिस्सा, हमने कहा पीछे वाले हिस्से में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होगी, तो फूड है यहाँ पे, तो इसके पीछे वाले हिस्से में हुई कंट्रैक्शन, जिसकी वजह से फूड जो है वो मूव करके आ गया यहाँ पे, ठीक है। फिर वहाँ के पिछले मसल जो पहले जो कंट्रैक्ट किए थे वो फिर से रिलैक्स कर जाएंगे। फिर हम देखेंगे जब फूड यहाँ पे आ गया तो उसके पिछले हिस्से के मसल जो हैं वो फिर से कंट्रैक्ट करना शुरू हो जाएंगे, फिर जिसकी वजह से फूड जो है वो आगे मूव करके स्टमक में आ जाएगा, तो वो मसल जो है वो फिर से रिलैक्स कर जाएंगे। तो इस तरह से जो पेरिस्टाल्टिक कंट्रैक्शंस के ज़रिए फूड है वो ट्रांसफ़र होता है इस हमारे डाइजेस्टिव कैनाल के अंदर।